Hind Bharat, आपकी अपनी आवाज।
नमस्कार, मैं योगेश शर्मा। उत्तर प्रदेश के shamli में बंदरों का आतंक चरम पर है, जिसके चलते इसकी कीमत भाजपा नेता की पत्नी को अपनी जान देकर चुकानी पड़ी। दरअसल shamli में मंगलवार सुबह बंदरों के हमले से बचने के लिए वरिष्ठ भाजपा नेता अनिल चौहान की पत्नी susma devi ने छत से छलांग लगा दी और बाद में उनकी मौत हो गई। susma devi पूर्व सांसद स्वर्गीय हुकुम सिंह के भतीजे भाजपा नेता अनिल चौहान की पत्नी थी, जिसके बाद उनके निधन पर तमाम स्थानीय और प्रदेश नेताओं ने शोक व्यक्त किया। खबर के मुताबिक घटना मंगलवार की देर शाम की है, जब 50 वर्षीय susma devi Kairana शहर में अपनी छत पर गई थी, जिसके बाद उन्हें आक्रामक बंदरों ने घेर लिया और बंदरों के हमले से खुद को बचाने के लिए वो छत से कूद गई, जिससे उन्हें काफी चोट आई और उनकी मौत हो गई। जिस समय ये दुखद हादसा हुआ उस समय susma devi के पति अनिल चौहान घर पर नहीं थे। susma devi को तुरंत अस्पताल ले जाया गया, जहां उनकी मौत हो गई। वहीं susma devi की मौत की खबर सुनकर पूरे इलाके में शोक की लहर है। हजारों लोगों की मौजूदगी में मायापुर फार्म हाउस पर उनका अंतिम संस्कार किया गया। इस दौरान सांसद प्रदीप चौधरी भी मौजूद रहे। इसी बीच susma devi के बंदरों के हमले में हुई मौत की जांच एसडीएम Kairana को सौंप दी गई है। वहीं लोगों ने प्रशासन से मांग की है कि वो उन्हें बंदरों के आतंक से निजात दिलाएं। आपको बता दें कि पश्चिमी यूपी के कई जिलों में बंदरों का कहर खतरनाक रूप लेता जा रहा है। मथुरा में नगर निगम ने 1 सितंबर से 15 दिवसीय कार्यक्रम शुरू किया है और पवित्र शहर के प्रमुख मंदिरों से मंदिरों को पकड़ा जा रहा है। जहां नगर आयुक्त अनुनया झा ने कहा कि कार्यक्रम के पहले चरण में बांके बिहारी मंदिर क्षेत्र, वृंदावन, चौबियापारा और मथुरा के द्वारकाधीश मंदिर क्षेत्र से बंदरों को पकड़ा जाएगा और उन्हें वन क्षेत्र में छोड़ा जाएगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देखते रहें Hind Bharat News.
देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें Hind Bharat. लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।